Hello friends, welcome back, good evening. तो फ्रेंड्स, मैं राजेश यादव स्वागत करता हूं आप सभी फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स का आपके अपने इस YouTube channel target with raj पे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर हाजिर हैं 16 फरवरी, ठीक है जी, 16 फरवरी को होने वाले हिंदी का जो आपका पेपर होगा वो भी पूरे पाँच के पाँच नंबर में आएंगे जी। और पाँच अंक आप तुरंत कैसे प्राप्त कर सकते हो, गद्य का एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक लेकर हम आए हैं। तो फटाफट हमारे साथ वीडियो को देखिए और स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, अंत तक वीडियो को देखते चलिए। हो सकता है आपको ये जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैं टॉपिक बताने चल रहा हूँ शायद आपको एग्जामिनेशन में मिल जाए, ठीक है जी। तो हम बात करेंगे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जीवन परिचय के बारे में। अब आप कहोगे सर किसका जीवन परिचय बताएंगे, लेकिन जीवन परिचय बताने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो जो वीडियो पर जुड़ गए हैं फटाफट लाइक कर दीजिए, जो जो वीडियो को देख रहे हैं लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और साथ में चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर करके घंटी बजा दीजिएगा जी, ठीक है। बोर्ड 2023 की बात कर रहे हैं, क्लास 12 की ये क्लास है, N C E R T pattern पर आपकी जो क्लासेस चलाई जा रही हैं वो उसी पर रिलेटेड है। तो आज एक बहुत ही बेहतरीन हम जीवन परिचय के बारे में बताने चल रहे हैं और इम्पॉर्टेंट जीवन परिचय जो 2022-23 बोर्ड एग्जामिनेशन हेतु है, और ये हिंदी की जो है, ठीक है जी, हिंदी की बेस्ट क्लास होने वाली है। इम्पॉर्टेंट जीवन परिचय है, इस बार के पेपर में ये 100% आना ही है। बोर्ड एग्जामिनेशन हेतु हिंदी का 2023 का पेपर है, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं उस लेखक के बारे में जिसका जीवन परिचय हम पढ़ने चल रहे हैं। लेखक का नाम है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में पढ़ने चलेंगे। आपको इसमें पाँच अंक मिलेंगे, जीवन परिचय आप लिखेंगे तो पाँच अंक मिलेंगे। लेकिन आप करते क्या हो कि केवल जीवन परिचय लिखते हो, तो अगर जीवन परिचय लिखोगे आप ना तो मात्र तीन ही अंक मिलेंगे। अगर उसके साथ आप उनकी कृतियाँ लिख दोगे, उन्होंने क्या-क्या रचनाएं की हैं ना जी, तो उसके साथ दो अंक और मिल जाएंगे, जिससे मिलाकर आपके टोटल हो जाएंगे पूरे पाँच के पाँच नंबर। तो अब आप ये पूरे पाँच नंबर कैसे ला सकते हो, चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं और ज़्यादा आपका समय लेंगे नहीं, फटाफट शुरू करते हैं। ओके जी, तो चलिए शुरू हो रहे हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के बारे में हम लोग पढ़ाई शुरू करते हैं। I hope कि आप लोग को सब कुछ अच्छे से दिख रहा होगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप लोग मुझे कमेंट जरूर करके बता दीजिएगा जी कि सर नहीं समझ में आ रहा है या कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात कर रहे हैं। साहित्यिक परिचय, पहले इनका परिचय जान लीजिए, ये हैं क्या। तो कह रहा है कि साहित्यिक परिचय में अगर हम बात करें तो द्विवेदी जी ने बाल्यकाल से ही श्री व्योमकेश शास्त्री से कविता लिखने की कला सीखनी आरंभ कर दी थी। किससे? श्री व्योमकेश शास्त्री से। इन्होंने बचपन से ही कविता लिखने की जो कला जो सीखने आरंभ कर दी थी। शांति निकेतन पहुंचकर इनकी प्रतिभा और अधिक निखरने लगी। कविंद्र रविंद्र का इन पर विशेष प्रभाव पड़ा। बंगला साहित्य से भी ये बहुत प्रभावित थे। जो बंगला साहित्य था इनसे भी ये बहुत प्रभावित थे। तो फटाफट अगर आपको लगे कि नहीं हम इससे हम इतना ही लिखेंगे तो फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपनी स्टडी करते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में और क्या-क्या चीज़ें हम जान सकते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहला नंबर आ रहा है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ये हमारे द्विवेदी जी हैं, इनका बात करेंगे जीवन परिचय, ठीक है जी। इनके जीवन के परिचय ले लें, इनका जीवन परिचय कैसा था, इनका जीवन कैसा था। तो फटाफट इनके जीवन के बारे में कह रहा है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म 20 अगस्त 1907 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा 20 अगस्त 1907 ईस्वी में बलिया जिले के दुबे का छपरा नामक ग्राम में हुआ था। कहाँ हुआ था? बलिया जिले के दुबे का छपरा नामक गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम श्री अनमोल दुबे एवं माता का नाम श्रीमती ज्योति कली देवी था। इनकी शिक्षा का प्रारंभ संस्कृत से हुआ था। इन्होंने संस्कृत से अपनी शिक्षा आरंभ की थी। इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय, जो आज हम बीएचयू के नाम से जानते हैं जी, है ना जी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जिसे हम आज हम बीएचयू भी कहते हैं, से ज्योतिष तथा साहित्य में आचार्य की उपाधि प्राप्त की। इन्होंने बीएचयू से ज्योतिष तथा साहित्य में आचार्य की उपाधि प्राप्त की। सन 1940 ईस्वी में हिंदी एवं संस्कृत के अध्यापक के रूप में शांति निकेतन चले गए। यानी 1940 में ये संस्कृत और हिंदी के अध्यापक के रूप में शांति निकेतन स्कूल में भी इन्होंने नियुक्ति ली थी। यहाँ इन्हें विश्व कवि रविंद्रनाथ टैगोर का सम्मान सम्मानित मिला और साहित्य सृजन की ओर अभिमुख हो गए। सन उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में अध्यक्ष भी नियुक्त हुए। सोच लीजिए, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी बीएचयू में भी जो है हिंदी विभाग के अध्यक्ष में नियुक्त हुए हैं। इतनी बड़ी उपाधि उन्होंने प्राप्त किया था। ठीक है, आइए इनके थोड़ी सी हम हजारी प्रसाद द्विवेदी की साहित्य के बारे में जान लें, इन्होंने किया क्या था। ठीक है जी, इनका जो है साहित्य क्या बता रहा है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का आलोचना साहित्य कह रहे हैं कि सुर साहित्य, कबीर, सूरदास और उनका काव्य, हमारी साहित्यिक समस्याएं, हिंदी साहित्य की भूमिका, साहित्य का साथी, साहित्य का धर्म, हिंदी साहित्य, समीक्षा साहित्य, ठीक है जी, नख दर्पण में हिंदी कविता, साहित्य का मर्म, कालिदास की लालित्य योजना आदि। और इनकी भाषा की जो उनकी शैली क्या थी, ठीक है जी, इनकी भाषा शैली क्या थी, तो इनकी भाषा शैली जो है ना, गवेषणात्मक शैली थी, आलोचनात्मक शैली है, भावात्मक शैली है, हास्य व्यंग्यात्मक शैली है और उद्धरण शैली है। इन्होंने जितने भी रचनाएं की हैं इन शैलियों में इनकी भाषा शैली मिलती है। तो एक बार फटाफट इसका भी अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं इनके और भी कृतियों की तरफ। ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो मुख्य कृतियाँ जो है, क्या-क्या इन्होंने कृतियाँ किए हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की प्रमुख कृतियाँ क्या-क्या हैं, तो इसमें उन्होंने क्या-क्या निबंध में की अगर हम बात करें तो विचार और वितर्क, कल्पना, अशोक के फूल, कुटज साहित्य के साथ ही कल्पलता, विचार प्रवाह, आलोक पर्व आदि। इन्होंने इतनी चीज़ें जो है निबंध के रूप में इन्होंने राइट किया है। ओके, आइए हम बात करेंगे उपन्यास की तरफ। अगर हम उपन्यास की बात करते हैं तो उन्होंने क्या-क्या उपन्यास लिखा है, करा कि इनका उपन्यास है पुनर्प्रवाह है, वाण भट्ट की आत्मकथा है, चारुचंद्र लेख है, चारुचंद्र की चंचल किरणें है ना जी, अनामदास और अनामदास का पोथा आदि। इन्होंने इतनी सारी चीज़ों के बारे में भी उपन्यास इन्होंने इतना ऑलरेडी लिखे हैं। ठीक है, तो अगर इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इतनी चीज़ें डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में अगर यदि आप लिखते हैं तो आपको अच्छे से अच्छे नंबर जो है मिलने की पूरी की पूरी प्रबल संभावना बन जाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, और इसके बाद यदि आपको लगे कि सर इनके बारे में कुछ बता दीजिए, इनकी कृतियों के बारे में भी बता दीजिए, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोग को ज़रूर जो है उससे रिलेटेड वीडियो आपको अपलोड करता रहूँगा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के जन्म से लेकर, तो भाई आप मुझे ज़रूर बताइएगा। और वीडियो जाते जाते अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, और शेयर आपसे रिक्वेस्ट है कि शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा दीजिए ताकि आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन मोस्ट वीडियो की इंपॉर्टेंस मिलती रहे। और नोटिफिकेशन ऑन रहने से फ़ायदा आपको ये है कि आपको जब जब वीडियो प्रोवाइड कराई जाएंगी आपको मोबाइल पर आपके मैसेज आपको मिल जाएगा कि भाई ये classes target with raj channel पर चलने वाले हैं। ठीक है, तो I hope कि ये वीडियो, ये क्लास आपको पसंद आया है। चलते चलते आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते चलिएगा। तो आज हमने पढ़ा 16 फरवरी जीवन परिचय गद्य को लेकर है, जिसमें हम 5 अंक प्राप्त कर सकते हैं। और हमने पढ़ा डॉक्टर डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में। ठीक है जी, आज हमने पढ़ा डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में, उनकी जीवन परिचय, जीवन कृतियों के बारे में। और हिंदी के 2023 के पेपर में ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ये बहुत ही ज़्यादा वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट है। इस बार के पेपर में डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी बिल्कुल आने वाले हैं। ठीक है, तो और आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताते रहिएगा। अभी तक के लिए बस इतना ही। और हाँ, शाम को सात बज के पैंतालीस पी एम पर लाइव आना बिल्कुल ना भूलें। सेवन फोर्टी फाइव पी एम पर लाइव क्लास में आप बिल्कुल आइए, आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो अभी तक के लिए बस इतना ही, मिलते हैं सेवन फोर्टी फाइव पी एम पर। अभी तक के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।